सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं गोविंद जायसवाल। दोस्तों आज मैं class_12th physics के अध्याय 11 प्रत्यावर्ती धारा से 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देने वाला हूं, जिसमें आपका 5 बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, 5 अति लघु उत्तरीय और 5 दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होगा। यहाँ पर जो हमारा सबसे पहला बहुविकल्पीय प्रश्न आता है वो होता है विशुद्ध प्रेरकीय परिपथ में शक्ति गुणांक का मान है। विकल्प दिया गया है जीरो, जीरो दशमलव एक, एक, अनंत। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो आपका होगा जीरो। उसके बाद में हमारा दूसरा क्वेश्चन है, एक अमीटर का प्रत्यावर्ती परिपथ में पाठ्यांक 4 एम्पियर है, परिपथ में धारा का शिखर मान होगा। अब यहाँ पर विकल्प दिया गया है 4 एम्पियर, 8 एम्पियर, चार रूट दो एम्पियर, दो रूट दो एम्पियर। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा चार रूट दो एम्पियर। उसके बाद में हमारा आ जाता है तीसरा नंबर क्वेश्चन। तीसरा नंबर क्वेश्चन कहता है दोलन करने वाले एलसी परिपथ की आवृत्ति है, और यहाँ पर विकल्प दिया गया है one upon two pi under root L C, उसके बाद में एल सी और फिर one upon two pi L C और one upon under root L C. तो यहाँ पर जो सही आपका आंसर होगा वो होगा one upon two pi under root L C. तो ये आपका हो गया तीसरा नंबर क्वेश्चन। इसके बाद में हम आ जाते हैं अपने चौथे नंबर क्वेश्चन पर। चौथा नंबर क्वेश्चन कहता है किसी एलसीआर श्रेणी परिपथ के लिए अनुनाद की स्थिति में आरोपित वोल्टेज तथा धारा के बीच कालांतर होगा। तो इसका जो आपका विकल्प दिया गया है वो दिया गया है pi, pi by two, pi by four और शून्य। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो आपका होगा शून्य। उसके बाद में हम आ जाते हैं पांचवें नंबर क्वेश्चन पर। पांचवा नंबर क्वेश्चन कहता है किसी प्रत्यावर्ती परिपथ में शक्ति गुणांक अधिकतम होता है जब परिपथ, अब यहाँ पर विकल्प दिया गया है केवल प्रेरकीय हो, केवल धारितात्मक हो, एलसी हो, केवल प्रतिरोध युक्त हो। तो यहाँ पर जो सही आंसर आपका होगा वो होगा केवल प्रतिरोध युक्त हो। उसके बाद में अब हम आ जाते हैं अपने अति लघु उत्तरीय प्रश्न पर। तो यहाँ पर हमारा छठवां नंबर क्वेश्चन होगा, वाटहीन धारा का क्या अर्थ है। उसके बाद में हम आ जाते हैं सातवें नंबर क्वेश्चन पर।
सातवां नंबर क्वेश्चन कहता है, वैद्युत अनुनाद से आप क्या समझते हैं? उसके बाद में अब हम आ जाते हैं आठवें नंबर क्वेश्चन पर। आठवां नंबर क्वेश्चन कहता है, एलसीआर परिपथ के शक्ति गुणांक का व्यंजक लिखिए। उसके बाद में अब हम आ जाते हैं अपने नौवें नंबर क्वेश्चन पर। नौवां नंबर क्वेश्चन कहता है, एसी स्रोत की आवृत्ति में परिवर्तन के साथ संधारित्र प्रतिघात में विचरण को दर्शाने के लिए ग्राफ खींचिए। तो ये आपका हो गया नौवां नंबर क्वेश्चन। अब हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि दृष्ट धारा परिपथ में ट्रांसफार्मर का उपयोग क्यों नहीं किया जाता है? तो ये आपका हो गया दसवां नंबर क्वेश्चन। इसके बाद में ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है जो कि आपका अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आ चुका है यहाँ से। तो ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन कहेगा कि प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के लिए औसत शक्ति का व्यंजक प्राप्त कीजिए तथा वाटहीन धारा को समझाइए। यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि वाटहीन धारा आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे शॉर्ट में चाहे लॉन्ग में आ जाया करता है। उसके बाद में बारहवां बारहवां नंबर क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र की कार्य प्रणाली तथा सिद्धांत चित्र बनाकर समझाइए। तो ये आपका हो गया बारहवां नंबर क्वेश्चन। उसके बाद में तेरहवां नंबर क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत V is equal to V zero sine omega T से प्रेरकत्व L, धारिता C तथा प्रतिरोध R तीनों श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। सिद्ध कीजिए कि परिपथ की प्रतिबाधा Z का मान Z is equal to under root R square plus omega L minus one upon omega C to the whole power two. और उसके बाद में दिया गया है तथा tan phi is equal to omega L minus one upon omega C upon R, जहां फाई धारा का वोल्टेज के बीच कालांतर है। तो ये जो आपका क्वेश्चन है, ये आपका क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में जब भी पूछा जाता है तो लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है और ये अक्सर आ जाया करता है। तो इस क्वेश्चन पर आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिख सकते हैं। उसके बाद में हम आ जाते हैं अपने चौदहवें नंबर क्वेश्चन पर। चौदहवां नंबर क्वेश्चन कहता है, ट्रांसफार्मर की रचना का कार्यविधि का वर्णन कीजिए। तो ये आपका हो गया चौदहवां नंबर क्वेश्चन। इसके बाद में अब हम आ जाते हैं पंद्रहवें नंबर क्वेश्चन पर। पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन कहता है, चोक कुंडली का कार्य सिद्धांत लिखिए। चोक कुंडली में वाटहीन धारा के महत्व को समझाइए। तो ये आपका हो गया पंद्रह क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। I hope कि ये सारे क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद।